Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। दोस्तों, अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अभी हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड में मैं अपने प्रीवियस वीडियो 18 दिसंबर पे नेक्स्ट टारगेट बताया था, फोर्थ दिसंबर पे मैं होल्ड करने के लिए बताया, 18 दिसंबर पे टारगेट्स बताया और 8 जनवरी पे बताया स्टॉक में से निकल जाओ। उससे पहले भी बताया मैं कि स्टॉक में से आप निकल जाओ। कई लोगों को मैं जो मुझे पर्सनली मैसेज कर रहे थे हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड को लेके क्वेरी के, तो मैं क्या किया, हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड में स्टॉप लॉस बताया और निकलने की बताया कि आप निकल जाओ। अगर 2590 का लेवल ऊपर की तरफ ब्रेक कर रहा है तो ठीक है, होल्ड कर सकते हैं। अगर नहीं कर रहा है तो 200 EMA का रिजेक्शन होगा, जो रिजेक्शन आपको नीचे लेके जाएगा। अब जाके देखो, मैं आपको प्रूफ के साथ बताना चाहता हूँ। फोर्थ दिसंबर, एटीन्थ दिसंबर, एट्थ जैन, जाके देखो आप, आपको समझ में आएगा मेरी एनालिसिस, समझ गए। अभी क्या हो रहा है, स्टॉक जिधर मैं सपोर्ट लेवल्स ड्रॉ किया उन दोनों सपोर्ट लेवल्स ब्रेक करके नीचे के तरफ होल्ड कर रहा है। अब जब ये नीचे के तरफ होल्ड कर रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है स्टॉक के अंदर pressure on selling bottom fishing होने वाला है। क्या होने वाला है, बॉटम फिशिंग होने वाला है, जिसका मैट्रिक्स सीरीज लेवल अभी तक वन माइनस वन फोर्टी पे है। हम लोगों को माइनस टू हंड्रेड चाहिए, वरना माइनस टू फिफ्टीन चाहिए या माइनस टू थर्टी चाहिए, तो ही हम लोगों को हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड में पोजीशन ऑन बाइंग दिखेगा। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, अगले तीन महीनों तक मैं हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड में अच्छा खासा रैली, वो भी ये टारगेट वाला, मैं नहीं देख रहा हूँ, समझ गए। अच्छा खासा रैली ये लेवल का मैं तीन महीनों तक नहीं देख रहा हूँ। क्यों नहीं देख रहा हूँ? क्योंकि एक ब्रेकडाउन से रिजेक्ट होने के बाद स्टॉक हो सका तो अपना रिसेंट ब्रेकआउट या प्रीवियस ब्रेकआउट से ही सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। एंड स्टॉक के अंदर यहाँ पे जो ओवरबॉट होता गया मल्टीपल टाइम, पहली बार ओवरसोल्ड हुआ है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब इस प्राइस से स्टॉक इस प्राइस का जो डिप्रिसिएट किया है, अब इस प्राइस से नए प्राइस का स्टॉक में डिप्रिसिएशन आने वाला है, जिसका स्ट्रॉन्गेस्ट जो ब्रेकआउट लेवल है वो है ये, ठीक है। At recent multiple breakout level से ये, अगर स्टॉक यहां से सपोर्ट लेगा तो इट्स ओके, अगर नहीं स्टॉक यहां से सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा तो it's very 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 good. ये इट्स ओके वाला है ब्रेकआउट, समझ गए, हाँ चलेगा। हम लोग को प्रॉपर ब्रेकआउट यहाँ का है, ये होना ही चाहिए, तो हम लोग को वेरी वेरी गुड एंट्री बनेगा, जिसका छह महीने में टारगेट मैं थ्री थाउजेंड प्लस देख रहा हूँ, समझ गए। बजट है, इलेक्शन है, काफी मार्केट में गड़बड़ हो सकता है, समझ गए। तो स्टॉक्स में हम लोगों को थोड़ा सोच समझ कर काम करना पड़ेगा, समझो, ठीक है। यही था मेरा अपडेट अपने हिंदुस्तान यूनिलीवर लिमिटेड पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.